Hello friends and welcome to theexamsmadesimple. तो आज के daily quiz में आपका स्वागत है। The Hindu का daily quiz हम डिस्कस करते हैं, जिसमें हम वो क्वेश्चंस देखते हैं जो The Hindu ने दिए होते हैं। कल The Hindu ने क्वेश्चन दिए थे वर्ल्ड यूनेस्को हेरिटेज साइट्स के रिगार्डिंग, अगर आपने नहीं देखा है वीडियो देखिएगा। और आज जो उन्होंने क्वेश्चन दिए वो मैप, अ, फ्लैग्स के ऊपर दिए हैं। तो आज हम देखेंगे फ्लैग्स पे कुछ क्वेश्चन, कौन कौन से, अ, उनके आंसर हैं, क्या क्या क्वेश्चंस हैं, वो सारी चीज़ें हम देखेंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आती है, जो कि आएगी ही, तो आप वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा अपनी तरफ से, ठीक है ना। तो पहला सवाल जो फ्लैग्स रिगार्डिंग पूछा है, हाँ एक काम आप लोग जरूर करना, कितने आंसर आपको पता थे ये मुझे जरूर बताना, ठीक है। काफ़ी मज़ा आने वाला है इसमें, क्योंकि क्वेश्चन बनते नहीं, अमूमन क्वेश्चन बनते नहीं है। देखो मुझसे तो तीन चार ही बन रहे थे आज, बाकी मैंने सब सर्च किए हैं, तीन मेरे से बन रहे थे, चार मुझे सर्च करने पड़े। तो अगर आप लोग को आता है तो दैट विल बी, मतलब कि आपको बहुत सारी चीजें आती हैं। तो पहला सवाल है, in which country would one be if the flag had an A K forty seven featured on it? किस देश के झंडे में ए के फोर्टी सेवन बना हुआ है? तो the correct answer for this will be, आप लोग मुझे अगर आंसर बताएं तो ज्यादा मजा आएगा। आप लोग, अ, सोचिए, कोशिश करिए, दिमाग में, दिमाग में थोड़ा जोर डालिए। नहीं देखा ना ए के फोर्टी सेवन तो देखिए ना। चलो मैं आपको आंसर बता देता हूं। आंसर जो इसका करेक्ट होगा वो है Mozambique. The correct answer for this will be Mozambique. अगर आप मोजाम्बिक का फ्लैग देखेंगे ना तो इस तरीके से आपको इधर ए के फोर्टी सेवन बनी हुई मिलेगी। पता नहीं वो क्या दर्शाना चाहते हैं अपने फ्लैग से। तो ए के फोर्टी सेवन मोजाम्बिक के फ्लैग में बनी है। अ, दूसरा सवाल है, the this European country's flag is said to have its genesis in twelve hundred and nineteen. इस देश का झंडा बारह सौ उन्नीस में बना था, इसलिए Guinness book of world record भी है इस देश को कि ये सबसे पुराना कंटिन्यूअसली यूज्ड नेशनल फ्लैग बनाया है इन्होंने। तो आपको बताना इस देश का नाम क्या है। This is the question to you, have to tell which country is using its flag since twelve hundred and nineteen A D. तो दिस इज द क्वेश्चन. आप अगर बता पाए तो बहुत अच्छी बात है, नहीं बता पाए तो कोई दिक्कत नहीं, मैं तो बता ही दूंगा। तो think of the answer and now let me tell you the answer. इसका करेक्ट आंसर है, इसका करेक्ट आंसर है डेनमार्क। द डेनिश फ्लैग, इसको डेनबॉर्ग भी कहा जाता है। ये बारह सौ उन्नीस एडी से, यानी कि थर्टीन सेंचुरी एडी से चल रहा है और सिक्सटीन ट्वेंटी फाइव में जाकर के इसको नेशनल फ्लैग बनाया गया। तीसरा सवाल है, which natural feature appears on the flags of Bangladesh, Kiribati and Niger. तो इन तीनों देशों के फ्लैग में एक चीज कॉमन है, वो चीज कौन सी है, कौन सा नेचुरल फीचर है, सोच करके बताइए अगर आप बता सके तो। ये मुझे पता था इसका आंसर, दिस आई न्यू, क्योंकि मुझे बांग्लादेश का फ्लैग पता है और नाइजर का फ्लैग भी पता है। किरिबाती का फ्लैग मुझे नहीं पता था, बट बांग्लादेश और नाइजर से मैंने बताया। The correct answer for that will be sun. अगर आप बांग्लादेश का फ्लैग देखें तो उसके बीच में यहाँ सन है।
अगर आप नाइजर का फ्लैग देखेंगे तो उसमें भी इस तरीके से सन निकलता रहता है। किरिबाती का फ्लैग देखेंगे तो उसमें भी सन है। तो that is the thing which is common, तीनों में नेचुरल फीचर यही कॉमन है। चौथा सवाल है, ये भी सवाल मुझे पता था, देखो मैं अपना पर्सनल आपको बिल्कुल सही जजमेंट दे रहा हूँ कि कौन से मुझे बनते थे। ये चौथा भी मुझे पता था क्योंकि स्टार्स एंड स्ट्राइप्स यूएस के फ्लैग में पूछा है कि 50 स्टेट्स रिप्रेजेंट करते हैं स्टार्स, तो वो 13 स्ट्राइप्स क्या रिप्रेजेंट करती हैं। तो this was a easy question, क्योंकि अगर आपने वर्ल्ड हिस्ट्री जरा सी भी पढ़ी है तो आप 13 स्ट्राइप्स का मतलब बता देंगे। इसका करेक्ट आंसर है 13 स्ट्राइप्स, उसके पुराने जो ओरिजिनल 13 स्टेट्स थे। एक्चुअली में जब आप अमेरिकन हिस्ट्री पढ़ेंगे तो आप पढ़ेंगे कि ओरिजिनल 13 स्टेट्स थे जो कि बाद में डिवाइड होकर 50 बन गए। तो ओरिजिनल 13 स्टेट्स को रिप्रेजेंट करते हैं वो 13 stripes. I hope you are clarity. अगला सवाल है, ये क्वेश्चन मुझे नहीं बनता था, हालांकि मैंने हल्का सा गेस किया था बट थोड़ा सा मैं मतलब I was not pretty sure of that. तो ये है ऐसी कंट्री जिसमें ब्लू और रेड बैंड्स हैं और पीस टाइम में ब्लू ऊपर रहता है और वॉर टाइम में जो है बैंड्स रिवर्स कर दिए जाते हैं। तो ये कौन सी एशियन कंट्री है? I thought of it but I didn't give it as an answer, इसलिए मैं इसको काउंट नहीं कर रहा हूं। अभी तक मैंने दो ही काउंट किए हैं। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो क्या है? इसका करेक्ट आंसर आप लोग सोचिए, नहीं बनता मैं बता दूं, फिलीपींस। फिलीपींस का जब आप मैप देखेंगे एशियन में, एशियन मैप, तो उसमें एक्चुअली दो ही ऐसी कंट्रीज हैं, मतलब एकमात्र फिलीपींस ऐसी कंट्री है जिसमें एक्चुअली में इस तरह का दो कॉम-, दो, अ, उसका कॉम्बिनेशन है, स्ट्राइप्स का कॉम्बिनेशन है। तो ये चीज मैंने सोची थी लेकिन I was not able to give the answer. अगला सवाल है, name the only UN member nation to have a map of the country in the national flag. किस यूएन मेंबर कंट्री का मैप उसका नेशनल फ्लैग है, उसके नेशनल फ्लैग में है? आप बता सकते हैं क्या? चलो नहीं बता सकते, कोई दिक्कत नहीं। देखो दो कंट्रीज ऐसी हैं जिनका, अ, मैप उनके फ्लैग में बना है, एक है साइप्रस और दूसरा है कोसोवो। तो एक्चुअली में साइप्रस जो है वो यूएन रिकॉग्नाइज्ड मेंबर, इसलिए हम साइप्रस को ही मानेंगे। साइप्रस इज द कंट्री जिसका आंसर है ये कि जिसका मैप फ्लैग में बना हुआ है। लास्ट सवाल ये मुझे बन गया था क्योंकि इसमें सवाल पूछा था कि नेपाल का फ्लैग किस तरीके से दूसरे, अ, कंट्रीज से अलग है। बस आपको नेपाल का फ्लैग याद होना चाहिए, आप बिल्कुल ईजिली ये क्वेश्चन कर लेते। एक्चुअली में इसका आंसर है कि नेपाल का फ्लैग अगर आपने देखा हो तो नेपाल का फ्लैग कुछ ट्रायंगुलर स्ट्रक्चर में, अगर आपने थोड़ा सा ध्यान दिया हो तो इस तरीके का स्ट्रक्चर है नेपाल के फ्लैग का। तो actually it is the only flag जो कि क्वाड्रिलेटरल नहीं है। This is the only flag that is not in quadrilateral shape, non quadrilateral shape का ये है। तो that is the answer for this. कल जो क्वेश्चंस पूछे थे उनके आंसर जिन्होंने यहाँ पे दिए हैं, हमने सारे आंसर्स कल डिस्कस किए थे। I hope you are clarity, I hope आपको समझ में आ गया होगा, अच्छा लगा होगा। तो ये थे आज के बेसिकली फ्लैग्स के क्वेश्चंस जिनके आंसर्स हमने दिए। कुछ नया सीखने को मिला कि नहीं? That is the day, that is it. Thank you, have a nice day.